आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल नहीर फोटो आट में आपने थम लाइन देखा ही होगा ओपनेड इमेज मतलब फोटो सब्सक्राइब में पहले से ओपन की गई इंस्टॉल किया तो डेक्स्टॉब पे आप देखोगे तो डेक्स्टॉब पे जो फोल्डर बना है उसके अंदर एवरिफिंग सर्च नाम का सब्सक्राइब है उसे आपको कंपल्सर इंस्टॉल करना है तो पहले इससे इंस्टॉल कर लेजिए तभी आप इस फ्रंक्शन का सब्सक्राइब कर पाऊगे ओके और में इस सब्सक्राइब को इंस्टॉल करने के बाद प्सक्राइब को कंप्यूटर में सर्च कर सकते हों सर्च करने के लिए पहले आपको प्सक्राइब को और प्सक्राइब करना पड़ेगा और प्सक्राइब को नाम को चेंज करना पड बताऊंगा किस तरीके से आप PSD को Auto PSD में कर सकते हों ओके तो मैंने पहले यहां पे PSD open कर लिए PSD के layer को select कर लिया यहां पर मैं आपको एक बात बताना चाहूंगा कि कई बार क्या होता है कुछ layer merge होते हैं यहां पर दो layers दिख रहे हैं लेकिन होता एक है इस तरीके से ओके तो होता एक layer है लेकिन दिख रहे हैं दो ओके तो इसको आपको क्या करना है कि मेरे extension में यहां पर एक clip layer नाम का button दिया गया है जिससे आप इस पर layer क्लिक करोगे यह जुड़े हुए layer अलग हो जाएंगे तो पहले आपको यह देख लेना है कि आपके layer जुड़े हुए तो नहीं है फिर बाद में अगर आपको पता चल जाए के layer complete है तो आपको पहले layer इस तरीके से करने के बाद और वही layer select करने हैं जिस जिन पर आप image फिल करना चाहते हो ओके मैंने layer select कर लिए और यहां पर द्यान दीजिए PSD file का नाम क्या है ओके यहां पर कुछ नहीं होता लेरों का यहां पर बतंट दिया घए है एच हमेले कांट यह और करने के बदशी से हो Minutes करता ही करने करने के बाद process होने के बाद यहां पर आपको पूछा जाएगा कि कहा पे सिब》 करना चाहते ॹोंपोच एई कॉंटे पस्टे विख्रम यहां फेसर वंगं जाएगा में यहीं पछाने फेसिंग करता हूं जाहाँ इस प्रच्ट क्लोस होरीजोंटल लेयर ओके इसके हिसाब से यहां पे PSD का नाम चेंज हो गया तो चलिए अब मैं इस फीचर का उप्यों किस तरीके से काम लिया जाता है और यह नाम चेंज होने से हमें क्या भी यानिफीट मिलता है और हम किस तरीके से PSD को सर्च कर सकते हैं हमारे कम्पिटर में वह भी अपने इमेज्ज के हईसाब से एक कर लेता हूं अ यहां पर मैं कुछ उपन कर लेता हूं औरbei एक बात दियान दीजिए नहीं करने के बाद जो पहलीज है वहीं सही आपको क्रम करना है वो के इससे क्या होगा कि आपकी इमेज जो पहली सिलेक थी उसके नमबर वाइस से open होगी तो हमने यहां पर जीपीजिि फाइल open कर ली यहां पर पहली में नसी इमेज कर सकते हो आपने अगर गलत जगर से सिलेक करके open किया तो हमें चाह्त सेम open नहीं होगा तो अब मैं I am यहां पर एक बटन दिया गया है काउंट ओपन इमेज एवरिटिंग सॉफ्ट तो सच पीएश्टी तो मैंने क्लिक किया यहां पर एक डायलोग बॉस बॉक्स ओपन हो गया यहां पर लिखा हुआ है टू वर्टिकल एंद फूर होरिजंटल तो यहां पर हमें कॉपी करना है क पीसारी करेंगे एवरिटिंग सॉंप्ट्वर टोपन हो जाएगा आपको ँद धियान देना है कि मेरि पैस्टी पीस्टी पापन विखा रहा है कि में यहां पर ड्यक्रों करने के बारे सिलेक्ट होंगे और यहाँ पे एक बटन दिया गया है open image horizontal vertical field तो मैंने क्लिक किया यहाँ पे बार बार PSD open होती जाएगी और image field होती जाएगी और वो भी horizontal vertical और नीचे एक बटन दिया गया है open image serial wise field तो मतलब यह horizontal vertical field नहीं होगा इस बटन से इससे आप serial wise field कर पाओगे ओके अब मैं क्या करता हूँ इस PhD को मैं close कर लेता हूँ अब क्या करेंगे कुछ और image है मैं इसे open कर लेता हूँ open करने के बाद मैं आपको दुबार दिखाऊंगा किस तरीके से आप PhD को सर्च कर पाते हैं तो हमें पहले open कर लिया हम जो चाहे एडिटिंग कर सकते हैं इन image पर और बाद में भी कर सकते हैं मतलब editing करने के बाद इससे close नहीं करना है डायरेक्ली आप PhD में फिल कर सकते हो तो यह फीचर से हैं इसका benefit यह है कि आप editing के द्वरान भी album designing कर सकते हो तो यहां पर मैंने count बटन पर क्लिक किया यहां पर लिखा हुआ आ गया थ्री वर्टिकल एन फोर होरिजोंड तो यहां पर हमें पॉपी करना है कोपी करने के बाद जैसे ही ओक करेंगे एवरिटिंग फिर ओपन हो जाएगा यहां पर हमें पेस्ट करना है तो इसके according पर क्लिक करता हूँ open image horizontal vertical film देखिए यहां पर step by step image होता जाएगा horizontal layer में horizontal image जाएगी और वर्टिकल में वर्टिकल जाएगी और वो भी सीरियल वाइज जाएगी ओके अब फिल होने के बाद automatically जो आपने और ध्यान देना है कि आपने कोई extra jpg फाइल तो open नहीं कर रखी है ना जितनी है उतनी ही आपको जितनी इमिज पर आप काम काउंट करना चाहते हो उतनी ही जेपीजी में आपको ऊपन रखनी है क्योंकि काउंटिंग गलत आएगी तो आप गलत प्यस्टी ओपन होगा ओके तो ध्यान रखना है आपको पता चल ही गया किस तरीके से इन तीनों बटनों को काम चारों बटनों का काम किस तरीके से करना है यह चारों बटन एक दूसरे से जुड़े हुए है सब्सक्राइब करिए और सब्सक्राइब करिए और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा सेर करिए क्योंकि हर यह फ्री स्क्रिप्ट है और एक बात आप अगर आज इस पैनल से काम करना नहीं चाहते तो आप एक्शन से भी कर सकते हो यह बात भी ध्यान दीजिए यहां पर एक्शन दिया गया है सेम बटन है सेम है सब कुछ सेम है कुछ नहीं है आप पैनल से काम नहीं करना जाते तो एक्शन से कर सकते हो यहां पर यह भी फीचर दिया गया है ओके फ्रेंट्स थैंक यू लाइक करिए सेर करिए सब्सक्राइब करिए और आगे वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाईए क्योंकि यह फ्री है ओके फ्रेंट्स थैंक यू क्लिए और आगे लोगों तक यह जडिया चाने ज्यादा करिए झाल झाल